Hello friends, electrical beast में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में एक वॉशिंग मशीन की Spin Motor की वाइंडिंग करने का बहुत ही आसान तरीका सीखेंगे। पिछली वीडियो में मैं बताया हूं कि Spin Motor का वाइंडिंग डेटा कैसे निकाला जाए और उसके जले हुए कॉइल को कैसे निकाला जाए बहुत ही सावधानी के साथ। वो वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन दबाकर देख सकते हैं। ये जो स्टेटर है सेम स्टेटर नहीं है जो पिछली वीडियो में दिखाया था, ये दूसरा स्टेटर है। उस स्टेटर की डेटा कुछ और था जिसको आप जान चुके हैं, और इस स्टेटर का डेटा आज जानेंगे और वाइंडिंग भी सीखेंगे। तो जानने के लिए वीडियो को पूरा वॉच कीजिए और वीडियो को लाइक करें और उनके साथ भी शेयर करें जिनको इसकी जरूरत है, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो आइए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का Spin Motor का स्टेटर है। तो आइए सबसे पहले इस स्टेटर का डेटा जान लिया जाए। डेटा में ये आता है, इसकी स्लॉट आता है जो कि चौबीस स्लॉट की ये मोटर है। इसकी आर पी एम चौदह सौ चालीस है दोस्तों। इसकी कोर की मोटाई बीस एम एम है और इसकी I D है जो यहाँ से यहाँ तक होती है जो सत्तर एम एम है, और इसकी ओडी है जो कि यहाँ से यहाँ तक पूरा इसको ओडी कहते हैं, तो इसकी ओडी है एक सौ दस एम एम दोस्तों। तो दोस्तों ये स्टेटर की डेटा है और इसके बाद से हम इसका कॉइल बनाएंगे। कॉइल बनाने से पहले हमें कॉइल की साइज चाहिए। आइए सबसे पहले हम कॉइल का साइज निकालते हैं। सबसे पहले हम एक स्लिप लेंगे दोस्तों। आप रस्सी का भी प्रयोग कर सकते हैं इस साइज का, धागे या रस्सी का। हमें ये जानना है कि कॉइल कितने से कितने पिच में बैठा है, जो कि मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ दोस्तों कि एक से चार में एक बार बैठा है और एक से छः में दो बार बैठा है, यानी एक से चार में कम टर्न रहेंगे और एक से छः में ज़्यादा टर्न रहेंगे। रनिंग वाइंडिंग का मैं बात कर रहा हूं दोस्तों। रनिंग वाइंडिंग ही सबसे पहले बनाएंगे। तो इस स्लिप को हम क्या करेंगे कि एक से चार में पहले डालेंगे, इस प्रकार अपने अंदाज से डालेंगे। देखिए स्लिप पर ध्यान दीजिए ऐसे, और इस स्लिप का जो सिरा है, इंड सिरा, इसको बीच में रखेंगे, ये दोनों स्लॉट के बीच में रखेंगे जहाँ से हम स्लिप डाले हुए हैं। इसमें एक बार हो गया और इसके बाद से इसके साइड वाले स्लॉट में यानी एक से छः में दो बार बैठा था, तो एक बार ये बैठ चुका, फिर दो बार। तो दोस्तों ये दो बार बैठ गया, तो हमारा ये कॉइल साइज परफेक्ट हो गया। अब इसको हम यहाँ पे इसके एंड के पास ले जाएंगे और जहाँ से शुरू किए थे, यानी फिर इसको धीरे से निकालेंगे यहाँ पकड़ के, तो हमारा ये जो जितना लंबाई हुआ यही हमारा कॉइल का साइज रहेगा दोस्तों। अब इसको हम इंची टेप से नापेंगे कि कितना इंची लंबा हमारा कॉइल हो रहा है। तो दोस्तों हमारा कॉइल तकरीबन साढ़े बीस इंची हो रहा है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों। ये कॉइल की गोलाई साढ़े बीस इंची हो रहा है ऐसे। तो हम इस साढ़े बीस इंची गोलाई का एक फार्मा तैयार करेंगे दोस्तों। मेरे पास ये फार्मा है जो मैं सेट कर चुका हूँ। ऐसे स्लिप लेंगे और साढ़े बीस इंची पर अपना उंगली पकड़े रहेंगे, इसको छोड़ना नहीं है, और ऐसे। तो देखिए दोस्तों ये फार्मा बिल्कुल साढ़े बीस इंची पर सेट है, मैं पहले से ही सेट कर चुका हूँ इसको।
आपको दिखाने के लिए मैं बता दे रहा हूँ। अगर आप इसे घटाना बढ़ाना चाहते हैं इस टाइप के फार्मे को, ये नट बोल्ट से आप इस फार्मे को घटा बढ़ा सकते हैं जिस हिसाब से आपकी कॉइल की साइज होगी। ये रहा रनिंग वाइंडिंग कॉइल नापने का तरीका। स्टार्टिंग वाइंडिंग का भी तरीका सेम होगा दोस्तों। ये सबसे पहले हमें ये देखना है कि कितने से कितने पिच में पहला कॉइल कितना बार बैठा है और दूसरा कॉइल कितने से कितने पिच में कितना बार बैठा है, जैसा कि मैं नाप कर दिखाया था। इसी तरीके से हम स्टार्टिंग वाइंडिंग कॉइल को भी मापेंगे। जितना लंबा उसका साइज होगा उससे एक इंची छोटा कर देंगे। तो छोटा करने का मकसद ये है दोस्तों कि रनिंग कॉइल सबसे नीचे बैठता है तो एरिया ज्यादा लेता है और स्टार्टिंग कॉइल ऊपर बैठेगा तो थोड़ा कम एरिया में हो जाएगा। इसको वाइंडिंग करते समय आपको खुद समझ में आ जाएगा कि एरिया छोटा ले रहा है। मैं स्टार्टिंग कॉइल को भी माप चुका हूँ क्योंकि दोनों का स्लॉट पिच सेम है तो कॉइल भी सेम होगा। रनिंग कॉइल का गोलाई साढ़े बीस इंची आया था, स्टार्टिंग कॉइल का भी गोलाई साढ़े बीस इंची आएगा क्योंकि स्लॉट पिच दोनों का सेम है। लेकिन हमें साढ़े बीस इंच न करके स्टार्टिंग को साढ़े उन्नीस इंच गोलाई में बनाना है। दोस्तों सबसे पहले हम रनिंग कॉइल को बनाएंगे और उसके बाद से स्टार्टिंग कॉइल को बनाएंगे। जिस प्रकार हम रनिंग को बनाएंगे उसी प्रकार स्टार्टिंग कॉइल को भी बनाएंगे। तो दोस्तों रनिंग वाइंडिंग में हम बत्तीस नंबर का तार प्रयोग करेंगे और एक सौ तीस टर्न प्रत्येक कॉइल में हम बनाएंगे और कॉइल की संख्या चार होगा दोस्तों इस फार्मे में। और स्टार्टिंग वाइंडिंग में तैंतीस नंबर का तार का प्रयोग करेंगे, इसका टर्न एक सौ पैंतीस रहेगा। स्टार्टिंग वाइंडिंग में भी चार कॉइल का माला कॉइल बनेगा। सबसे पहले रनिंग कॉइल बनाते हैं दोस्तों। ये बत्तीस नंबर वायर है जो कि कॉपर है, तो इस वायर का एक सिरा हम लेंगे और यहाँ रख लेंगे। हमें चार कॉइल का सेट बनाना है रनिंग का, तो ऊपर से एक दो तीन चार, हम चार सेट से यहाँ से शुरू करेंगे। यहाँ से इस प्रकार से हमें एक सौ तीस टर्न प्रत्येक कॉइल में बनाना है। तो आइए फटाफट एक सौ तीस टर्न बना लेते हैं। तो दोस्तों मैं एक कॉइल बना चुका हूं जिसमें एक सौ तीस टर्न है और कॉइल को टेप से बांध भी दिया हूं। ये कागज वाली टेप है ताकि कॉइल बिखरे नहीं। कॉइल का शुरू वाला सिरा ये है जो जहां से स्टार्ट किया गया था और लास्ट सिरा ये है जो टीयर में है। अब दोस्तों हमें इस सिरे को काटना नहीं है, इस सिरे को अगले वाले कॉइल में शुरू कर देना है, जैसा कि मैं शुरू कर रहा हूं। देखिए यहाँ से शुरू कर देंगे। आप लोगों का सवाल रहता है कि आपने कॉइल को काटा है कि नहीं, तो दोस्तों मैं इस कॉइल को काट नहीं रहा हूँ, इस वायर को काट नहीं रहा हूँ। सब वायर एक ही साथ रहेंगे, सभी कॉइल एक ही साथ रहेंगे और चारों कॉइल का सेट ऐसे ही बनेंगे, कोई बीच में कटिंग नहीं होगा। बस इस चारों कॉइल से दो सिरे ही निकलेंगे। और ये फटाफट इस कॉइल को बनाते हैं। यहाँ से जो निकला हुआ है इसको अगली कॉइल के साथ ऐसे लेंगे फार्मे में, ठीक है। और फिर यहाँ से अगली फार्मे में टर्न गिनना चालू कर देंगे, एक सौ तीस टर्न।
दो, तीन, चार, पाँच।
तो दोस्तों मैं चार कॉइल रनिंग का बना चुका हूँ, जैसा आप देख रहे हैं। ये पहला कॉइल सबसे नीचे है जिसमें से ये पहला लीड निकला हुआ है और चौथा कॉइल सबसे ऊपर है जिसमें से ये लीड निकला हुआ है। देखिए ये सारे लीड एक दूसरे कॉइल से ज्वाइंट होते हुए यहाँ तक आ गया है। तो अब दोस्तों हम इस लीड को थोड़ा लंबा करके ऐसे काट लेंगे। अब इसके बाद से सेम इसी तरह से स्टार्टिंग कॉइल को भी बना लेंगे, उसमें भी कोई चेंजिंग नहीं है, बस इससे थोड़ा सा एक इंची छोटा गोलाई करेंगे। रनिंग कॉइल और स्टार्टिंग कॉइल दोनों कॉइल बनकर तैयार है, जैसा कि मैं बताया हूं। अब हम इसमें कॉइल को बैठाएंगे इस स्टेटर में। तो सबसे पहले हम रनिंग कॉइल को इस स्टेटर में डालेंगे। वाइंडिंग करने से पहले स्लॉट में पी वी सी पेपर लगाना जरूरी है, जो कि मैं पी वी सी पेपर पहले से लगा रखा हूँ। ये पी वी सी पेपर सात नंबर का है दोस्तों। तो आइए सबसे पहले हम रनिंग वाइंडिंग को बैठाते हैं इसमें। तो यहाँ पे जो बड़ा स्लॉट है उसमें से स्टार्ट करेंगे हम, क्योंकि बड़ा स्लॉट एक से चार तक है। जैसे एक दो तीन चार, मतलब बड़ा स्लॉट में ही सबसे पहला कॉयल बैठेगा। फर्स्ट कॉयल को लेंगे और इस फर्स्ट कॉयल का पहला सिरा है इसको बाएं तरफ लेंगे और ये दूसरा सिरा है जो कि दूसरे कॉयल से अटैच है, आप देख सकते हैं, इसको दाहिने साइड रखेंगे। तो सबसे पहले हम एक से चार में बड़े वाले स्लॉट में एक से चार में एक बार बैठाएंगे। तो आइए इसे एक बार बैठा लेते हैं। हम इसे एक बार बैठा चुके हैं। अब एक बार बैठाने के बाद से इस पर हम पेपर सीट लगा लेंगे, जो कि ये हरा वाला टिम्प्लेक्स पेपर सीट है। इसको हम ऊपर से एक बार लगा लेंगे, ऐसे दोनों स्लॉट में लगाएंगे। तो दोस्तों ये जो स्लॉट पेपर है इससे बड़ा होना चाहिए थोड़ा सा, ताकि दोनों तरफ थोड़ा थोड़ा निकला हुआ नज़र आए। जैसा कि मैं लगाया हूँ तो दोनों तरफ दोनों साइड में आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा निकला हुआ है। अब एक बार बैठ चुका है। अब हम इसे अपने तरफ घुमाएंगे दोस्तों, इसको एक से छः में दो बार बैठाएंगे। इसके साइड वाले स्लॉट से शुरू करेंगे और एक से छः में एक दो तीन चार पाँच छः इस कॉयल के साइड वाले स्लॉट में जाएगा। तो आइए इसे फटाफट बैठा लेते हैं। एक बार बैठ चुका है। अब इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे बैठाने में थोड़ा सा दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, तो इसके लिए हम एक सेपरेटर पेपर यहाँ लगा लेंगे ताकि हमारा कॉयल इसके कोर से स्क्रैच ना हो। ऐसे इसको घुमाएंगे इस तरफ। सेटर से ये बांस का लकड़ी है दोस्तों, आप फाइबर का भी ले सकते हैं। इससे हम इस कॉयल को डाल देंगे। अब दोस्तों हम इसके ऊपर से ये पी वी सी पेपर डालेंगे ताकि हमारा कॉयल बाहर ना निकले। यहाँ पे दो बार बैठ चुका है। अब इस स्लॉट में भी हम दो बार बैठा लेंगे। रनिंग वाइंडिंग का एक कॉयल बैठ चुका है बिल्कुल अच्छी तरह से, जिसमें आप देख सकते हैं कि लास्ट वाले कॉयल में पी वी सी पेपर में लगाया, इसके पहले वाले कॉयल में मैं टिम्प्लेक्स पेपर लगाया हूँ। तो दोस्तों जहाँ ये टिम्प्लेक्स पेपर लगा हुआ है इसमें एक और स्टार्टिंग वाइंडिंग का भी कॉयल आएगा, इसमें जगह काफ़ी है, इसलिए यहाँ पे मैं इन टिम्प्लेक्स पेपर लगाया हूँ। और जिसमें मैं सफ़ेद पेपर वाइट कलर यानी पी वी सी का पेपर लगाया हूँ, ये वाइंडिंग बिल्कुल कंप्लीट है, इसमें कोई भी कॉयल नहीं बैठेगा। तो दोस्तों एक कॉयल बैठाने के बाद हमें दो सिरा मिला है, दो लीड मिले हैं। तो एक लीड बाएं के हाथ की तरफ निकल गया है, ये जो फर्स्ट लीड है, और दूसरा लीड दाहिने हाथ की तरफ निकला हुआ है जो कॉयल के साथ अटैच है। अब यहाँ पे हमें देखना है दोस्तों बहुत ही सावधानी के साथ, जो लीड कॉयल के साथ अटैच है उस लीड को हमें दाहिने तरफ से ही शुरू करना है। तो हम पहले वाले कॉयल को यहाँ से यहाँ लगाए थे, लेकिन अब दूसरे वाले कॉयल को हम यहाँ से इधर लगाएंगे, यानी एक से चार इधर से इधर से गिनेंगे हम, तो एक दो तीन चार, मतलब ये दोनों स्लॉट में जाएगा जो बड़ा सा स्लॉट दिख रहा है।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं दो कॉयल को बैठा चुका हूँ। सेम इसी प्रकार से तीसरा और चौथा कॉयल को भी बैठा लेंगे। तो यहाँ पे अब दोस्तों अब इधर से गिनती गिनेंगे, एक दो तीन चार, मतलब इस स्लॉट से इस स्लॉट में जाएगा बाएं हाथ की तरफ से, और फिर चौथा कॉयल दाहिने हाथ की तरफ से एक दो तीन चार, मतलब एक से चार में दाहिने हाथ की तरफ से आएगा। तो आइए रनिंग वाइंडिंग को कंप्लीट बैठाकर फिर स्टार्टिंग के बारे में बात करूंगा। ये चारों कॉयल बैठ चुका है जो कि रनिंग वाइंडिंग का है। फर्स्ट कॉयल का ये लीड है जो मेरे हाथ में है, लास्ट कॉयल का ये लीड है। इस कॉयल के इस बाएं साइड से ये निकला है और इस साइड से बाएं साइड से इस कॉयल का ये निकला है। तो यही पहचान है दोस्तों कि हमारा कॉयल बिल्कुल सही तरीके से बैठा हुआ है और ये जो कनेक्शन हुआ है बिल्कुल सही तरीके से हुआ है एक दूसरे कॉयल का, क्योंकि अगर गलत तरीके से कनेक्शन हुआ रहता तो ये जो दोनों लीड निकले हुए हैं इसकी दिशा गलत होता, दोनों एक पास होता या एक दाहिने तरफ से एक बाएं तरफ से होता। अब इन दोनों लीड में हम एक नंबर का स्लिप डाल लेंगे और इसके साथ धागे से ऐसे दोनों लीड को बांध लेंगे। इस लीड को धागे से बांधने के बाद से अब हमें इसके ऊपर से टेप चिपकाना है ताकि रनिंग कॉयल और स्टार्टिंग कॉयल दोनों आपस में शॉर्ट ना करें। आप इस पर डॉक्टर टेप भी चिपका सकते हैं। मैं इस पर कागज़ का टेप का इस्तेमाल कर रहा हूँ, पेपर टेप है ये। रनिंग वाइंडिंग के ऊपर से चारों तरफ से बहुत अच्छी तरह से टेप चिपकाना है दोस्तों। हो सके तो अगर कागज़ वाली टेप हो तो डबल लेयर आप चिपका सकते हैं, अगर डॉक्टर टेप हो तो एक ही लेयर से काम चल जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से टेप लगाने के बाद से इसके ऊपर से अब स्टार्टिंग वाइंडिंग बैठाएंगे। टेप दोनों तरफ लगाना है दोस्तों, जैसे कि मैं लगाया हूँ। और टेप लगाने के बाद से स्टार्टिंग वाइंडिंग बैठाने से पहले जो पीवीसी पेपर स्लॉट के ऊपर से जो लगा है उसको इस प्रकार के ब्लेड से ऊपर से दबाकर अपने जगह पे बैठा लेना है ताकि स्टार्टिंग वाइंडिंग बैठाते समय कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़े। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि इन दोनों स्लॉट में मैं हरा वाला पेपर का इस्तेमाल किया था और बाकी ये दोनों स्लॉट में मैं पीवीसी पेपर का इस्तेमाल किया था इस टाइप का। तो जिसमें हरा वाला पेपर इस्तेमाल किया गया था वो बड़ा स्लॉट है, तो स्टार्टिंग वाइंडिंग हमारा उसी स्लॉट में बैठेगा एक से चार में, मतलब एक हरे वाले पेपर से चौथे हरे वाले पेपर के साथ। ये बड़ा वाला स्लॉट है और उसके बाद से जो खाली स्लॉट आपको दिख रहा है इसमें बीच में दो स्लॉट, उसमें दो बार बैठेंगे, इसमें और इसमें। तो आइए स्टार्टिंग वाइंडिंग को डालना चालू करते हैं। सेम उसी तरह से इसको भी लगाएंगे जैसा कि रनिंग वाइंडिंग को डाले थे। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस पेपर को लगाएंगे जो कि कॉयल को सेफ रखता है। इसके ऊपर से हम पीवीसी सीट लगा लेंगे क्योंकि इसके ऊपर से अब कोई कॉयल नहीं बैठना है। ये एक बार बैठ चुका है, अब इन दोनों स्लॉट में दो दो बार बैठेगा, इसमें और इसमें, यानी एक से छः में दो बार बैठेगा ये।
तो ये स्टार्टिंग वाइंडिंग का पहला कॉइल बैठ चुका है, इसमें से दो लीड निकला हुआ है, एक ठो लीड ये है और दूसरा लीड जो निकला हुआ है बाकी सारे कॉइल के साथ अटैच है। दूसरे कॉइल को बैठाते समय ये जो लीड है जो कॉइल के साथ अटैच है वो दाहिने स्लॉट के ओर से ही बैठाएंगे इसको। जैसे ये बाएं स्लॉट हो गया, ये यहाँ से हम शुरू करेंगे एक दो तीन चार, तो ये बाएं वाला हो गया और ये दाहिना वाला हो गया, तो दाहिने से ही हम शुरू करेंगे। जिस प्रकार हम रनिंग वाइंडिंग में किए थे उसी प्रकार से ये भी हो रहा है। तो आइए इस स्लॉट पेपर को लगाकर फिर कॉइल को बैठाते हैं। ये दोनों कॉइल स्टार्टिंग वाइंडिंग का बैठ चुका है। सेम इसी तरह इन दोनों कॉइल को भी बैठा लेना है जो बाकी है। जिस साइड से लीड निकला हुआ है उसी साइड से बैठाना चालू करना है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे बाएं हाथ से ये लीड निकला हुआ है, तो ये कॉइल जो है जो लीड के साथ अटैच है बाएं वाले स्लॉट से होकर जाएगा। जैसे ये स्लॉट है बाएं वाला है, ये एक दो तीन चार मतलब एक से चार जिसमें हरा वाला पेपर लगा हुआ है ऐसे बैठेगा। तो आइए फटाफट इसको बैठाते हैं। तो दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल भी बैठ चुका है और स्टार्टिंग कॉइल का ये दोनों लीड है, जैसा कि रनिंग में ये दोनों निकला हुआ था। तो अब हमें दोस्तों इसका कनेक्शन करना है, लेकिन कनेक्शन करने से पहले हमें बैक साइड की ये जो पोर्शन है इस पर अच्छी तरह से सिलाई कर लेना है। और इस वाइंडिंग को हम सीरीज टेस्टिंग लैंप से चेक कर लेते हैं कि हमारा रनिंग और स्टार्टिंग की कंटिन्यूटी सही बता रहा है कि नहीं। दोस्तों मैं इसके वायर के ऊपर के इंसुलेशन को अच्छी तरह से सफाई करके ये रनिंग कॉइल को मैं चेक कर रहा हूँ। रनिंग कॉइल बिल्कुल ठीक है, बॉडी अर्थ भी नहीं है। और ये स्टार्टिंग कॉइल को भी मैं चेक कर रहा हूँ, ये भी ठीक है, बॉडी अर्थ भी नहीं है और रनिंग स्टार्टिंग में शॉर्ट नहीं है। तो दोस्तों मेरा वाइंडिंग बिल्कुल कंप्लीट है। तो दोस्तों सिलाई करने के लिए सबसे पहले हमें इस प्रकार का धागा लेना पड़ेगा और एक वायर का टुकड़ा लेकर और धागे में लगा लेंगे। जैसे वायर का टुकड़ा हमारा सुई का काम करेगा और खूब अच्छी तरह से स्लाट बाई स्लाट सिलाई करते चलेंगे। दोस्तों ये धागा कॉटन का है, कॉटन का धागा इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बाद से दोस्तों हम इसका कनेक्शन करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं दो रनिंग का लीड निकला हुआ है, दो स्टार्टिंग का। तो हम एक स्टार्टिंग का और एक रनिंग का लीड मिलाकर कॉमन बना लेंगे, कुछ इस प्रकार से दोनों एक साथ जोड़ देंगे। दोस्तों ये कॉमन अंदर से ही बन रहा है कि इस कॉमन के थ्रू मोटर कन्फर्म सीधा चलेगा। दोस्तों अगर ये आप जानना चाहते हैं कि अंदर से ही कन्फर्म कॉमन कैसे बनाया जाए तो मैं इस पर एक वीडियो बना चुका हूं जो कूलर मोटर का वीडियो है। आप चाहें तो उस वीडियो को आई बटन दबाकर आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आप कभी भी कॉमन बनाएंगे कन्फर्म कॉमन तो आपका मोटर सीधा ही चलेगा। इस लीड को निकालने के लिए मैं तीन वायर का प्रयोग कर रहा हूँ। तीन कलर का लीड है दोस्तों, एक वाइट है, एक पीला है और काला है, दोनों एक साथ, और एक ग्रे कलर का है दोस्तों। तो मैं वाइट वाले को कॉमन बना रहा हूँ दोस्तों। तो मैं इसके कॉमन के साथ मैं ओवर हीटिंग ऑटो कट लगा रहा हूँ, जो कि मोटर को जलने से बचाएगा। मोटर हीट होने के बाद से ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। ये कॉमन वायर हो गया वाइट कलर का, और इसी का दूसरा लीड दोस्तों ये कॉमन वायर में ज्वाइंट हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर दे रहा हूँ। ये ग्रे कलर का जो वायर है ये रनिंग वाइंडिंग के साथ मैं ज्वाइंट मार रहा हूँ। ये रनिंग वाइंडिंग है दोस्तों, तो इसको रनिंग वाइंडिंग के साथ मैं जोड़ रहा हूँ। पीला कलर का वायर दिख रहा है जो ब्लैक और पीला दोनों एक ही साथ है, इसको मैं स्टार्टिंग वाइंडिंग के साथ जोड़ रहा हूँ। अब दोस्तों मैं इन तीनों जॉइंट पे अच्छी तरह से सोल्डिंग करके इन तीनों जॉइंट को मैं यहाँ से निकाल लूँगा। जैसे मैं यहाँ पे एल का निशान लगा चुका हूँ पहले से ही, यहीं से हमारा लीड निकलेगा दोस्तों। इस लीड को बाहर साइड निकाल कर फिर इसे भी सिलाई करेंगे जैसे पिछले हिस्सा को सिलाई किए थे। तो देखिए दोस्तों ये तीनों लीड निकल चुका है, कॉमन और रनिंग और स्टार्टिंग, और इसमें ओवर हीटिंग ऑटो कट भी लग चुका है, ये चिपका हुआ है, और इसकी सिलाई भी मैं अच्छी तरह से कर चुका हूँ, सेम ऐसे ही सिलाई होना चाहिए। अब हम इसमें वार्निश करके और वार्निश सूखने के बाद से बॉडी के साथ फिट करके चेक करते हैं। वार्निश करने से पहले यहाँ पे जो पेपर ऊपर की साइड निकला रहेगा उसको हम किसी ब्लेड के थ्रू, ऐसे चौड़ी ब्लेड के थ्रू नीचे की तरफ दबा देंगे। तो दोस्तों मैं इस मोटर को वार्निश वगैरह कर लिया हूँ, बिल्कुल अच्छी तरह से सुखा भी लिया हूँ। तो अब दोस्तों हम इसे बॉडी के साथ फिट करेंगे और इसे स्टार्ट करके चालू करेंगे। दोस्तों ये इसका बॉडी रहा, ये इसका रोटर है और ये इसका निचला पोर्शन है। कोई भी मोटर को बॉडी के साथ फिट करते समय इसमें आयलिंग जरूर करना चाहिए क्योंकि इसमें बूस होता है। तो हम आयलिंग करेंगे इसके कॉटन नबदा में, वहाँ आयल डालेंगे बूस के पास। पहले हम ये कनेक्शन जो है यहाँ से निकलेगा दोस्तों, ये होल बना हुआ है, यहाँ से हम कनेक्शन निकालेंगे। तो दोस्तों मैं इसको अच्छी तरह से फिट कर लिया हूँ। ये देखिए रोटर बिल्कुल फ्री घूम रहा है। दोस्तों फिट करने के बाद रोटर को बिल्कुल प्ले होना चाहिए। अगर रोटर आपका टाइट हो रहा है तो आप बिल्कुल इसमें सप्लाई ना दें। सबसे पहले इसे बहुत अच्छी तरह से फिट करें और इन चारों बोल्ट को अच्छी तरह से टाइट करें, जैसा कि मैं कर लिया हूँ। ये मेरा रोटर बिल्कुल फ्री है। अब आइए दोस्तों, अब इसमें कनेक्शन देकर हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम कैपेसिटर इसमें चार एम एफ डी का प्रयोग करेंगे इस मोटर को स्टार्ट करने में। एक रनिंग वाइंडिंग का वायर ये है और एक स्टार्टिंग वाइंडिंग का वायर, ये दोनों कैपेसिटर के किसी भी दोनों तार में हम जोड़ लेंगे दोस्तों। और हमें मेन सप्लाई देना है एक कॉमन में यानी वाइट में, और एक मेन सप्लाई देना है रनिंग वाइंडिंग में यानी ग्रे कलर वाले में। अब इसे एक प्लायर से पकड़ के इस मोटर को, फ्रेंड्स इसे मैं सीरीज में सप्लाई दे रहा हूँ। तो दोस्तों मेरा मोटर चल चुका है टेस्टिंग सीरीज लैंप में ही, सौ वाट का बल्ब लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। और दोस्तों ये एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, इसे एंटी क्लॉकवाइज चलना भी चाहिए। ये देखिए ये ऐसे घूम रहा है, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज। Spin Motor कभी भी एंटी क्लॉकवाइज ही चलता है, ये बात आपको ध्यान रहे। तो दोस्तों ये मोटर बिल्कुल रेडी हो गया, इसका कनेक्शन भी अंदर के बिल्कुल ठीक है, कॉइल भी सही बैठे हुए हैं, जब ये बहुत ही बढ़िया चल रहा है। दोस्तों इस पूरा मोटर में कॉपर का तार यूज किया हूं मैं, और रनिंग वाइंडिंग में डेढ़ सौ ग्राम और स्टार्टिंग वाइंडिंग में एक सौ बीस ग्राम, यानी दो सौ सत्तर ग्राम टोटल वायर इसमें लगे हुए हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आप भी अपने Spin Motor का वाइंड कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीका से। दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीखे होंगे, और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल में आप नए हो तो इसे सब्सक्राइब करके साइड का बेल आइकन जरूर दबाएं, ऑल ऑप्शन भी दबाएं, ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।